हैलो फ्रेंट आज माई द्यक्षाम गा इस वीडियो में आटोमेटिक अनॉव 230 बोल्ट एसी એलडीया स्विच कैसे करे ए जो એलडीया स्विच हे वो दिन में बंध हो जाता है और राथ को आटोमेटिक चालू हो जाता है यह जो LDR शूज है इसको 230 वोल्टेस से यूज करने बाला कोई भी चीज आप चला सकते हैं लेकिन ज्यादातार यूज होता है लाइट जलाने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे बनाया जाता है और कैसे यूज करते हैं तो फेंट इसको बानाने के लिए जो जो चीज जोरूर थे वान ट्राइक जिसका नमबार है BT 136 और एक LDR जो लाइट प्रण्डेस से काम करेगा और एक रेजिस्टर जिसका भेलो है 220 के और एक डाइक दिपी थिरी बास यही चारो चीजी जोरूर थे इसको बानाने के लिए तो पहले LDR शुल्डारिंग करते हैं यहाँ पे और एक कनेक्शन यहाँ पे और उसके बात रेजिस्टर को साथ और डाइक को इस तरह शुल्डारिंग करना होगा पहले ऐचे और इसके बात इसे यहाँ पे शुल्डारिंग करना होगा तो ट्राक है इसका बीचो बाला पीन में और इस साइड बाला पीन में ऐसे तो आप देख सकते इसको बानाने का प्रोसेस कम्पलीट होगा ऐसे ही करना होगा तो फिर्ट आप मैं इससे टेस्ट करूँगा यह ठीक से काम कर रहा है क्या नहीं तो चलिए इसको टेस्ट करने के लिए हमें 100 और 200 वाट इसमें से कोई भी वाट का एक बाल्ब इसके साथ कनेक्शन करना होगा इस स्विश के साथ जो हमें पता चलेगा इस स्विश ठीक से काम कर रहा है क्या नहीं इसको लागाने से तो आप देख सेकते हैं इसका कानेक्शन कैसे करना होगा इस से कनेक्शन करना होगा और उसके बाद हमें इसको सप्लाई देना होगा 230 वोल्ट है थो सप्लाई देने के बाद कोई एस से इस तरह ऑंधरा करना होगा जो ldr है इसको ऐसे अंधरा कोई भी चिसचे कर मैं तो मेरा पास रिमोट है तो मैं रिमोट से किया अभी तो ऐसा करने से जब यहां पर अंदरा हो जाता है तो light जालने लगता है आप देख सकते और एशोज बेलकूल ऐसे ही काम करता है दिन में off हो जाता है रात को automatic जाल जाता है light थैंक्यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए और आच्छा लग तो लाइक कीजिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस तरह वीडियो में हर तरह लाता रहता हूँ